नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर सहमारे इस चैनल वेदिक द्रिश्टी पर दोस्तों अगर आप जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव दोस्तों 14 अगस्त यानी सोमबार के दिन पढ़ रही है मासिक शिवरात्री और इस मासिक शिवरात्री में ऐसा पहली बार हो रहा है जब इस साल पूजे गुरूजी दो बार अपनी ऑनलाइन पूजा करवाएंगे आप सभी जानते हैं कि सावन के महीने में पूजे गुरूजी जो ऑनलाइन पूजा करवाते हैं उसमें स्वयन गुरूजी यह कहते हैं कि अगर आपकी कोई ऐसी विशेश मनोकामना है जो आप अपने मन में संकर्प करके इस पूजा को करते हैं चाहे आपकी मनोकामना की नौकरी से संबंधित हो या फिर आपके व्यापार से संबंधित हो या फिर आपके घर में धन धाने से संबंधित हो या फिर आपके बच्चों से संबंधित हो या किसी भी प्रकार की मनोकामना हो उसको अगर आप संकल्प करके या पूजन करते हैं तो हम यकीन दिलाते हैं कि आपकी मनोकामना बहुत ही जल्द महादेव की क्रिपासे परिपूर्ण न होती है। और इसी पूजा में जो सामगरी इस्तिमाल होने वाली है, उस पूरी सामगरी की जानकारी आज आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। ऐसा पहली बार मौका मिला है जब आपको इस सावन और अधिक मास में पढ़ने वाली यह विशेश तिथी मिल रही है। और वह भी सोमवार के दिन इसलिए आपको पूज गुरुजी द्वारा कराए जाने बाली यहां ओनलाइन पूजा किसी भी हालत में छोड़नी नहीं है। आपको लगभग दस दिनों पहले पूजन की सारी सामगरी बता दी जा रही है ताकि आप आसानी से और बहुत ही सुलगता से यह सारी सामगरी एकत्रत कर सकें। गुरुजी ने स्वय कहा है कि हमने कई ऐसे पत्रों में देखा है जिसमें लोग कहते हैं कि ओनलाइन पूजा करने के बाद सिर्फ कुछ ही हफ्तों में या कुछ ही महीनों में महादेव ने उनकी सारी मनोकामनाओं को परिकूर्ण कर दिया है तो चलिए जानते हैं इस करके कॉमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। देखिए इसमें जितनी भी सामगरी इस्तिमाल होगी वहां हम आपको वीडियो में सामने स्क्रीन पर दिखाते रहेंगे जिससे आपको कोई भी सामगरी पहचानने में कठिंता न हो लेकिन। सबसे पहले आपको लेना है बेलपत्र आप सभी जानते हैं कि महादेव शिव को बेलपत्र बहुत ही ज्यादा प्रिय होती है इसलिए आपको गिनकर 21 बेलपत्र ले लेनी हैं और साथ ही साथ 2, 4 या 5 बेलपत्र अलग से रख लेनी हैं क्योंकि इससे पहले जो अभी 15 दिन य अलग लेंगे और साथ में पांच या चार बिलपत्र अलग से रख लेंगे। फिर इसके बाद आपको लेना है जरनी देखिए प्रत्येक पूजा के लिए एक बहुत ही विशेश सामगरी की जरूरत होती है, जो होती है जनेव। इसलिए आपको दो जन्म ले लेने हैं। पांच पूजा की सामगरी के रूप में भी इस्तमाल किया जाता है, तो आप पूजा ने जो पानी इस्तमाल होता है वहीं पान ले लेंगे। आप किसी भी दुकान में जाएंगे और उनसे बोले की आपको पूजन सामगरी के लिए पांच पान के पत्ते चाहिए, तो आपको पांच पान के पत्ते पूजन सामगरी वाली दे देंगे। फिर इसी के साथ आपको ले लेनी है सुपारी देखिए सुपारी आपको पांच लेनी है पांच पान के पत्ते भी लेनी है आपको और पांच सुपारी भी आपको ले ली है लेकिन सुपारी लेते समय भी आप उनसे बोल देंगे कि आपको पूजा बाली ही सुपारी चाहिए फिर इसके बाद आपको लेना है घी का दीपक, आप सिर्फ और सिर्फ शुद्ध देसी गाय के घी का दीपक लेंगे दीपक आप चाहे तो मिट्टी का भी ले सकते हैं या फिर अपने घर पर आता मार कर उसका दीपक प्रजवलित कर सकते हैं लेकिन इस दीपक में आप जो भी का इस्तिमाल करेंगे वो भी आपका शुद्ध देशी गाय का ही होना चाहिए और इसमें आप गोल्ड रूई की बत्ती का भी प्रयोग कर सकते हैं फिर इसी के साथ आपको लेना है धूप बत्ती धूप बत्ती आप सभी जानते हैं कि 5 रुपया 10 रुपय की पैकेट आपको आसानी से मिल जाएगी तो आप एक पैकेट धूप बत्ती ले लीजिए फिर इसके बाद आपको लेना है एक पानी वाला नारियल पानी वाला नारियल जो हम लोग अक्सर नवरात्र में मातारानी को समर्पित करते हैं वह पानी वाला नारियल होता है और इसी नारियल का हम लोगों को उप्योग करना है आपको सूखा वाला नारियल बिलकुल भी नहीं लेना है बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो कनफ्यूज हो जाते हैं तो आपको पानी वाला नारियल लेना है फिर इसके बाद आपको लेनी है कपूर के छोटे टुक्रे देखिए जब आप आरती करेंगे सबसे आखिर में तो आपको थोड़ी से कपूर के टुक्रों की जरूरत पड़ेगी इसलिए आप कपूर के थोड़े से टुक्रे ले लेंगे फिर इसके बाद आपको लेना है चंदन महादेव को सबसे प्रिय सामगरी के रूप में कुछ ही चीजें बहुत ही प्रिय होती हैं जिन मेंसे एक होता है चंदन चंदन आप चाहे तो पीला ले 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 या फिर लाल ले ले या फिर सफेद ले ली आपके पास जो भी चंदन उ प्लब्ध हो जाता है आप उस चंदन को ले सकते हैं यह सारी सामगरी आप किसी कॉपी में या किसी रजिस्टर में जरूर लिखे लीजिएगा क्योंकि पिछली बार आप लोगों को बताया गया था लेकिन आप लोगों ने कहीं पर नोट नहीं किया था जिसकी वजह से बहु लेना है इत्र आपको परफ्यूम नहीं लेना है बलकी इत्र लेना है इत्र आपको किसी भी शिवालय के आसपास जो दुकाने होती है जो पूजन सामगरी वाली दुकाने होती है उनमें आपको 5 रुपए या 10 रुपए या 20 रुपए की छोटी सी बोतल मिल जाएगी फिर इसके बाद आपको लेना है मेहंदी आप मेहंदी की पत्तिया ले लेनी है लेकिन दुकान वाली जो मेहंदी होती है उसमें केमिकल मिला होता है और पूजे गुरु जी हमेशा कहते हैं कि हमें शिवलिंग में कोई भी केमिकल वाली सामगरी समर्पित नहीं करना चाहिए अगर आपको मेहन्दी की पत्तिया नहीं मिल पाती है, तो फिर आप जहां से फूल लेते हैं, या फिर जहां से आप बेल पत्र या शमी पत्र लेते हैं, उन भैया से या फिर उस दुकान वाले से अगर आप बोल देंगे, तो वह आपको मेहन्दी की पत्तिया लाकर जरूर द एक आचमनी देखे पिछली पूजा में पूजे गुरू जी ने आचमनी का बार-बार इस्तिमाल किया था इसलिए आपको आचमनी ले लेनी है। उसको कलावा कहते हैं। फिर इसी के बाद आपको लेना है गुलाब का फूल देखिए गुलाब का फूल बहुत महंगा मिलता है। तो फिर आप एक या दो गुलाब के फूल ले लीजिए और उनसे गुलाब की पंखुडियों को निकाल लीजिए। अगर आप गुलाब के फूल ले रहे हैं तो आप पांच साथ या फिर ग्यारह गुलाब के फूल ले लीजिए और गुलाब के फूल नहीं ले पा रही हैं। तो फिर आप एक या दो गुलाब लेकर उनसे पांच साथ या ग्यारह या 21 पंखुडिया निकाल लेंगे और उनका भी इस्तिमाल कर सकते हैं। इसके बाद आपको लेना है सफेद पोष सफेद पोष यानि सफेद फूल महादेव को सफेद रंग की सामगरी बहुत ही प्रिय होती हैं। इसलिए आप कोशिश करिए कि आपको ज्यादा से ज्यादा जितने भी सफेद रंग के पुष्प मिल जाएं, तो आप उतने ले लीजिएगा. अगर आपको ग्यारह 21, 21, 41 या 51 जितने भी सफेद रंग के पुष्प मिल जाते हैं, उतनी आप ले लीजिएगा. अगर सफेद रंग के पुष्प कम मिल पाते हैं तो फिर आप कनेर के फूल भी ले सकते हैं कनेर के फूल भी महादेव को बहुत ही प्रिय होते हैं तो आपको सफेद रंग के या फिर कनेर के फूल जो भी मिल जाते हैं बहुत ज्यादा से ज्यादा ले लेना है फिर इसी के साथ आपको लेना है पंचामरित की सारी सामगरी पंचामरित यानि दूध दही शहद और चीनी यह पांच सामगरियों से मिलाकर पंचामरित बनाया जाता है और ये पांचों सामगरी आपको शुद्ध ले लेनी है आप दूध जो लेंगे वह गाय का ही लेंगे और भी जो लेंगे वह भी कोशिश करेंगे कि गाय का ही ले लें देखिए गुरुजी ने हमेशा कहा है कि केमिकल वाली सामगरी हमें शिबलिंग में समर्पित नहीं करना चाहिए इसलिए आप पहले कोशिश करेंगे कि अगर गाय का यह सब मिल जाता है तो ये सारी सामगरी गाय की ले लेनी है अगर आपको शुद्ध, दूध और घी नहीं मिल पाता है तो फिर आपके पास एक ही विकल्प है आपके लिए पैकेट वाली सामगरी का पूरे भाव से महादेव में निवेदन करते हुए का इस्तिमाल कर सकते हैं फिर इसी के साथ आपको लेने है काले तिल आप चाहे तो 21 यानि 21 काले तिल के दाने ले ले या फिर 24 चमच काले तिल के दाने ले ले फिर इसे के साथ आपको लेनी है 108 चावल के दाने, 108 चावल के दाने जो भी आप लेंगे वह कोई भी चावल का दाना तूटा हुआ नहीं होना चाहिए, खंडित नहीं होना और इन चावल के दानों के साथ कुछ चावल के दाने आप और भी ले लीजिएगा क्योंकि बार बार गुरु जी हमेशा जब आच्मनी से आच्मन करवाते हैं तो उसके बाद कुछ अक्षक कुछ पुष्प अपने हाथ में रखने के लिए जरूर कहते हैं इसलिए आप कमल गट्टे कमल गट्टे महादेव को बहुत प्रिय है इससे महादेव हमारे जीवन में धन धाने की वृद्धी करते हैं इसलिए आपको पांच कमल गट्टे ले लेने हैं कमल गट्टे के बाद आपको लेना है गेहूं के दाने गेहूं के आप 21 दाने ले लेंगे यानि 21 गेहूं के दाने ले लेंगे लेकिन गेहूं का दाना कोई भी खंडित नहीं होना चाहिए तूटा नहीं होना चाहिए फिर सबसे आखिर में आपको लेना है, फल फल आपको दो प्रकार के लिए सकते हैं, आप चाहे तो केले और आम यह दो फल ले सकते हैं, या फिर आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार जो भी दो फल लेने चाहे वो ले सकते हैं फिर इसी के साथ आपको सबसे आखिर में ले लेना है, मिठाई एक कोई भी मिठाई महादेव कुछ लोग प्रिय हो देखे वैसे तो महादेव को सफेद रंग की सामगरी बहुत ही प्रिय होती है, तो अगर आप सफेद रंग की कोई भी मिठाई लेते हैं, तो वह महादेव क बहुत ही प्रिय लगती है, इसलिए आपकी, जो भी सामर्थ हो आपके जो भी भाव बने उस हिसाब से आप सिर्फ एक प्रकार की कोई भी मिठाई ले सकते हैं, तो दोस्तों ये थी पूजे गुरुजी द्वारा कराए जाने वाले ओनलाइन पूजा की पूजन सामगरी, दो